गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कक्षा पाँच के हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम असाइनमेंट के प्रश्न एक, दो और तीन को समझेंगे। आपको असाइनमेंट में उत्तर अपने आप लिखने होंगे। मैं आपको प्रश्नों को समझाऊँगी, तो आप सब तैयार हैं ना? ओके, तो चलो हम प्रश्नों को समझते हैं। असाइनमेंट प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्य में लिखिए। यहाँ पर जो प्रश्न दिए गए हैं आपको एक दो वाक्य में लिखने हैं। नंबर एक, सभी सब्जियाँ क्यों इकट्ठी हुई थी? सोचो, क्यों इकट्ठी हुई थी? तो सभी सब्जियाँ खेलने के लिए इकट्ठी हुई थी। नंबर दो, कलगीदार बैगन ने सबको क्या कहा? कलगीदार बैगन ने सबको क्या कहा? कलगीदार बैगन ने सबको शांत करते हुए कहा, दोस्त आप सब अपने अपने स्थान पर उपयोगी और सही है, मिलजुल कर रहने में ही हमारी भलाई है। किसने कहा? कलगीदार बैगन ने। नंबर तीन, रसोई को स्वादिष्ट बनाने के लिए किसका उपयोग होता है? आपके घर में रसोई तो बनती ही होगी, और आपकी मम्मी रसोई को स्वादिष्ट बनाने के लिए किसका उपयोग करती है? सोचो, अगर आपको नहीं पता तो आप अपनी मम्मी से पूछ सकते हो। नंबर चार, स्वदेश के लिए तड़प तड़प कर मरने की सीख हमें कौन देता है? सीखो कविता में से आपको ढूंढना है। नंबर पाँच, जलधारा से हमें क्या सीख मिलती है? जलधारा से हमें जीवन में आगे बढ़ने बढ़ते रहने की सीख मिलती है। नंबर छः, दुख में हमें क्या करना चाहिए? अगर आप पर कोई मुसीबत आ जाए तो आप क्या करोगे? सोचो। नंबर सात, लड़के ने असरफिया कहाँ रखी थी? नंबर आठ, लड़के की माँ ने उसे क्या सीख दी? लड़का यानी अब्दुल कादिर, तो अब्दुल कादिर की माँ ने उसे क्या सिखाया था?
सोचो। नंबर नौ, डाकुओं ने क्या प्रतिज्ञा की? डाकुओं ने कभी लूटमार न करने की प्रतिज्ञा ली। अब्दुल कादिर की समाधि कहाँ है? हम्म, अब्दुल कादिर की समाधि बगदाद में है। जमीन खोदने के लिए बच्चे क्या क्या साधन लाए? सोचो। जमीन खोदनी है तो साधन की जरूरत तो पड़ेगी ही, तो बच्चे किसका उपयोग कर रहे हैं? सोचो। नंबर तेरह, ग्यारह ग्यारहवा प्रश्न, दुमदुमा गांव की क्या समस्या थी? दुमदुमा गांव की क्या समस्या थी? नंबर तेरह, पानी कहाँ कहाँ से मिलता है? आपको पता होगा, आपके घर में पानी तो आता है ना? हाँ, तो पानी और कहाँ से मिलता है? सोचो। नंबर चौदह, मोहन ने अजय के जन्मदिन जन्मदिन के दिन उपहार में क्या दिया? मोहन ने अजय को जन्मदिन पर क्या दिया? अगर आप स्वच्छता पाठ पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। नंबर पंद्रह, अजय के मोहल्ले में गंदगी क्यों फैली हुई थी? अजय जब मोहन के घर जाता है, अजय के मोहल्ले में गंदगी क्यों फैली थी? जब मोहन अजय के घर जाता है तो गंदगी देखता है, तो वह गंदगी क्यों फैली हुई थी? सोचो। नंबर सोलह, हम नगर पालिका को मदद कैसे कर सकते हैं? नंबर सत्तर सत्रह, भारत माता की शान कौन है? सोचो। बच्चे भारत माता की शान है। हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं? हम अच्छे अच्छे काम करके, यानी कि महान काम करके हम आगे बढ़ सकते हैं। नंबर उन्नीस, हमारे देश का भविष्य कौन है? हमारे देश का भविष्य कौन है? हम्म हमारे देश का भविष्य नन्हे मुन्ने बच्चे हैं। नंबर बीस, विद्यालय के मैदान में पड़े कागज़ के टुकड़े देखकर आप क्या करेंगे? अगर आपके विद्यालय के मैदान में कागज़ के टुकड़े पड़े होंगे तो आप क्या करोगे? सोचो।
हाथी कैसे नहाते हैं? इसके लिए आपको इस कहानी को पढ़ना पड़ेगा। नंबर बाईस, चंदा मामा क्यों नाराज़ है? क्यों नाराज़ है? क्योंकि सरोवर के समीप नरम मिट्टी के सुराख किए हुए थे और उनके आने से सुराख दब गए थे, इसीलिए चंदा मामा नाराज़ थे। किसके आने से? हाथियों के आने से। हाथियों का झुंड क्यों डर गया? क्यों डर गया? क्योंकि सरोवर में हल्की हल्की लहरें उठ रही थी और चांदा मामा उसके साथ ऊपर नीचे हो रहे थे। यह बात खरगोश ने हाथियों को समझाया कि चंदा मामा गुस्से से कांप रहे थे, तो यह देखकर हाथियों का झुंड डर गया। खरगोश के बिल कहाँ थे? खरगोश के बिल कहाँ थे? नंबर पच्चीस, पेड़ क्यों चल नहीं पाता? पेड़ अपनी जड़ों से एक जगह स्थिर है, इसलिए चल नहीं पाता। नंबर छब्बीस, कागज़ का घोड़ा और धागे की लगाम किसके लिए कहा गया है? सोचो, कागज़ का घोड़ा और धागे की लगाम किसके लिए कहा होगा? इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। नंबर सत्ताईस, आपको खाने की कौन सी मीठी चीज़ें पसंद हैं? आप मीठा तो खाते ही होंगे, तो आपको पता ही होगा कि आपको कौन सी मीठी मीठी चीज़ पसंद है, जैसे कि जलेबी, बराबर ना? तो आपको यहाँ पर लिखना है। पेड़ के नाम की सूची बनाइए। आपने बहुत सारे पेड़ देखे ही होंगे, आपको उस पेड़ के नाम यहाँ पर लिखने हैं। पहेलियाँ समझने से हमें क्या फ़ायदा होता है? क्या फ़ायदा होता है पहेलियाँ समझने से हमें? सोचो। पहेलियाँ हमारी विचार करने की शक्ति को बढ़ाती है और हमारे ज्ञान में वृद्धि करती है। नंबर तीस, किसका घर गोल है? सोचो, घर, किसका घर गोल? आपको सोचना होगा।
प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखिए। यहाँ पर आपको एक वाक्य नहीं लेकिन दो तीन वाक्य में लिखने हैं। नंबर एक, बेलों पर और ज़मीन के अंदर होने वाली सब्जियों की नाम की सूची बनाइए। मित्रों, आपको तो पता ही है कि बेलों पर कौन सी सब्जी होती है, जैसे कि लौकी, करेला और ज़मीन के अंदर आलू, शकरकंद और भी सारी सब्जियों के नाम हैं जो आपको लिखने हैं। आपको बेलों पर और ज़मीन के अंदर होने वाले नाम की सूची बनानी है। नंबर दो, करेले के बारे में दो तीन वाक्य लिखिए। करेले के गुण तो आपको पता ही है, आपको करेले के सब्जी के बारे में लिखने हैं कि वह हमें किस तरह उपयोगी है। नंबर तीन, हम अपने आसपास से कुछ भी नहीं सीखेंगे तो हमारे जीवन पर क्या असर होगा? मित्रों, हमें अपने आसपास से कैसी बातें सीखनी चाहिए? अच्छी बातें सीखनी चाहिए, बराबर ना? अच्छी बातें न सीखेंगे तो बुरी आदतें हमारी बढ़ती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी ना। और बुराई के वातावरण में कोई भी अच्छी तरह से जी नहीं पाएगा। इसलिए हमें अपने आसपास से अच्छी अच्छी बातें सीखनी चाहिए और बुरा आचरण नहीं करना चाहिए। तो आपको ये प्रश्न समझकर लिखना होगा। नंबर चार, डाकू ने लूटा हुआ सामान वापस क्यों लौटा दिया? डाकू ने क्यों लौटा दिया? पहले तो उन्होंने लूटमार की, फिर वह सामान वापस लौटा दिया। तो क्यों लौटा दिया, सोचो। नंबर पाँच, डाकू ने लड़के से क्या सीखा? डाकुओं ने लड़के से क्या सीखा? तो डाकुओं ने लड़के से ईमानदारी सीखी। डाकुओं ने सोचा कि इतना छोटा लड़का अपनी माँ की सीख मानता है और हम इतने बड़े होकर भगवान के बनाए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते। यह बात उन लोगों को समझ में आ गई, इसीलिए उन्होंने लूटमार भी छोड़ दी और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की।
नंबर छः, लोग पानी का अपव्यय कैसे करते हैं? लोग पानी को कैसे बिगाड़ते हैं? तो लोग अपने घर में अगर नल टपक रहा हो तो वो लोग बदलते नहीं हैं। तो इस वजह से बहुत सारे पानी का नुकसान होता है। पीने के पानी से वो लोग पशुओं को नहलाते हैं। अपने वाहन भी पीने के पानी से धोते हैं, बराबर ना? पीने के पानी से हाथ पैर धोते हैं। तो इस तरह पानी का अपव्यय होता है। तो उसको रोकने के लिए आप लोग क्या करोगे? पानी का अपव्यय बंद करने के लिए आपको लोगों को समझाना पड़ेगा कि ज़रूरत मुताबिक पानी का उपयोग करें, टपकते हुए नल को बंद करें। अगर आप चाहे तो जलाशयों पर सूचना भी पानी के लिए लिख सकते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि पानी का अपव्यय कैसे होता है, कैसे करते हैं लोग। और आप लोग अपव्यय, पानी का अपव्यय रोकने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यह दोनों बात आपको समझ में आ गई होगी। नंबर सात, पानी की कमी के कारण दुमदुमा गांव के लोगों को कौन सी मुसीबतें झेलनी पड़ी? पानी की कमी के कारण दुमदुमा गांव के लोगों को बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ता था। जैसे कि उन लोगों के खेत सूख जाते थे, बच्चे पानी में खेल नहीं पाते थे, बच्चे पानी में तैरना चाहते थे लेकिन वह लोग पानी की कमी के कारण तैर पाते नहीं थे। नंबर आठ, तालाब में बरसात का पानी भरने से दुमदुमा गांव को क्या फ़ायदा हुआ? क्या फ़ायदा हुआ होगा? सोचो। अगर पानी पहले नहीं था तो बहुत सारी तकलीफ मुसीबतें झेलनी पड़ती थी। अब पानी भर गया है तो अब उन लोगों को क्या फ़ायदा हुआ होगा? सोचो। इसलिए आपको पाठ पढ़ना पड़ेगा। नंबर नौ, अजय की माँ ने अपने मोहल्ले में सफाई न रहने का क्या कारण बताया? जब मोहन अजय के घर जाता है और गंदगी के बारे में अजय की माँ से बात करता है तो अजय की माँ क्या मोहन को समझाती है, क्या कहती है? सोचो। अगर आप नहीं समझ पाते तो इस पाठ को एक बार पढ़ लो। नंबर दस, सड़क पर छिलका फेंकना बुरी आदत है। क्यों? सोचो। अगर आप अपने घर के आंगन में सड़क का, सड़क पर या अपने घर के आंगन में छिलका फेंकोगे तो क्या होगा? आपको सोचना है कि यह आदत अच्छी है कि बुरी है। अगर बुरी है तो क्यों है? ओके। नंबर ग्यारह, आप देश सेवा के लिए क्या कर सकते हो? आप देश सेवा के लिए क्या कर सकते हैं? सोचो, आप अपने देश के लिए, देश की सेवा करना चाहते हैं तो कैसे करोगे? आप सरहद पर जाकर दुश्मनों से तो लड़ नहीं सकते, बराबर ना? तो आप घर पे रहकर क्या कर सकोगे? सोचो, किस तरह आप देश की सेवा कर सकोगे। नंबर बारह, खरगोश क्यों दुखी थे? खरगोश क्यों दुखी थे? सरोवर के किनारे जो गीली मिट्टी थी, उस गीली मिट्टी में उन्होंने सुराख बनाए थे। सुराख यानी कि छेद। तो वो लोग सुराख बनाकर खरगोश उसमें रहते थे। अब हाथी सरो सरोवर में नहाकर मिट्टी में लौत लगाते थे, तो इसके कारण खरगोश का परिवार दबकर मर जाएगा। यह सोचकर खरगोश बहुत दुखी थे। हाथियों का झुंड क्यों डर गया था? हाथियों का जो झुंड था वो क्यों डर गया था? क्योंकि सरोवर में उठी हुई लहरों के कारण चंदा मामा क्या कर रहे थे? ऊपर नीचे हो रहे थे। तो यह बात बताकर खरगोश ने हाथियों को समझाया कि चंदा मामा गुस्से से कांप रहे हैं। यह देखकर हाथियों का झुंड डर गया। खरगोशों का सरदार क्या बोला? क्या बोला सोचो। अगर आपको नहीं पता तो यह बात पढ़ो, यह कहानी आपको पढ़नी पड़ेगी। नंबर पंद्रह, पेड़ हमें किस तरह मददगार होते हैं? आपको तो पता ही है कि पेड़ हमारे जीवन में बहुत ही उपयोगी है। तो आपको यहाँ पर लिखना है कि वह हमें किस तरह उपयोगी है। तो मित्रों, आपको यह प्रश्न में समझ, यह प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। ओके? प्रश्न तीन, निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखे। यहाँ पर वाक्य कौन बोलता है और किसे कहता है यह लिखना है। मित्रों, यह लिखने के लिए आपको अपनी पाठ्यपुस्तक में दिए गए इकाई को पढ़ना होगा। नंबर एक, दोस्त आप सब अपने अपने स्थान पर उपयोगी एवं सही है। यह वाक्य कौन बोलता है? आप कैसा शोर पाठ में से आपको यह उत्तर मिल जाएगा। तेरा नाम सुनते ही बच्चे दूर भागते हैं। किसका नाम सुनते ही बच्चे दूर भागते हैं? सोचो। मेरे पास चालीस असरफिया है। यह वाक्य कौन बोलता है और किसे कहता है? सच्चा बालक में से आपको यह उत्तर मिलेगा। बादल रोज कैसे बरस बरस सकते हैं? बादल रोज कैसे बरस सकते हैं? यह वाक्य कौन बोलता है, किसे कहता है? यह आपको लिखना है, कौन किसे कहता है। नंबर छः, तुम्हारे मोहल्ले में इतनी गंदगी क्यों है? यह वाक्य आपको स्वच्छता इकाई में से मिल गया, मिल जाएगा इसका उत्तर। आप भी इस काम में इनकी सहायता करें। नंबर आठ, हम चाँद के भांजे हैं। यह वाक्य कौन किसे कहता है? इसका उत्तर आपको खरगोश और हाथी की कहानी है उसमें से मिल जाएगा। नंबर नौ, चमकते हुए चाँद को हमारा नमस्कार।
नंबर दस, वे रात को सरोवर में आएँगे और उन्हें यह देखकर अच्छा नहीं लगेगा। तो मित्रों, यह तीनों आठ, नौ और दस नंबर का वाक्य आपको खरगोश और हाथी की कहानी है, उसमें से मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको पहले यह कहानी को पढ़ना होगा। ओके?
फ्रेंड्स, आपको असाइनमेंट के प्रश्न एक, दो और तीन प्रश्न समझ में आ गए होंगे। उत्तर के लिए आपको पाठ्यपुस्तक पढ़ना ज़रूरी है। ओके, तो फिर हम मिलेंगे, तब तक के लिए आओ जो।